हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तो आज मैं आप सबके लिए बहुत ही महतोपुन टॉपिक लेक्याई हूँ इन्सोमेनिया यानी अनींद्रा नींद नहीं आने के सबसे असरदार घरेलो उपाई दोस्तो अगर आप इस उपाई को कर लेते हैं तो आपको अनिंद्रा से बहुत जल्द छुटकारा मिल जाता है जिस तरह से अच्छा भूजन करने से हमारे शरीर को ताकत और एनरजी मिलती है उसी तरह से एक अच्छी नींद खासकर हमारे दिमाग के लिए घोजन की तरह काम करके उसे एनरजी प्रदान करती है इंसोमेनिया यानी अनिंद्रा वैसे तो सुनने में बहुत छोटी सी बात लगती है लेकिन केवल ठीक से नींद नहीं आने के कारण शरीर में कई दूसरी बिमारियां भी समय के साथ साथ बढ़ती चली जाती है कुछ लोगों को कच्छी नींद आती है यानी सो जाने के बाद भी रह रहकर उनकी आखे खुलती रहती है लेकिन बीच रात में या समय से पहले उनकी नींद को जाती है और उसके बाद दूबरा नहीं आती ऐसे में भी नींद रोजाना अधूरी रह जाती है अधूरी नींद की वज़े से हमारे शरीर और दिमाग की साथ साथ हमारे तवचा पर भी बहुत ही गहरा असर पड़ता है आखों में सूजन और आखों के आसपास काले गेरे, बालों का ज़रना और तवचा का रंग काला पड़ता जाना शरीर में ब्लड प्रेशर और वजन का तेजी से बढ़ना सभाव में आलस और चिर्चरा पन होने के साथ साथ यादास कमजोड होने और concentration power यानि ठीक से ध्यान ना लगा पाने की समस्या यानि ये सारी समस्या अच्छे से नींद नहीं लेने के कारण आती हैं इसका हमारे metabolism और immunity system पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है जिसके वज़े से हमारे शरीर की बिमारियों से लड़ने वाली छमता भी कमजोड परने लगती है वैसे तो नीद ना आने के कई तरह के कारण हो सकते हैं लेकिन stress खाने पीने और सोने के time devil पर गड़ड़ी तखा ज़्यादा चाय या कॉफी का सेवन रात के समय नीद ना आने के मुख्य कारण है साथी जो लोग दिन के समय सोते हैं या सोने से पहले mobile कस्तमाल करते हैं उन्हें भी रात के समय आसानी से नीद नहीं आती आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ बहुत ही आसान घरेलू उपयोग के बारे में जिसे आपकर करके अनिंद्रा याने की नीद के कमी को दूर कर सकते हैं जिनके रूजाना उपयोग से आप रात के समय नीद ना आने की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं और कम समय में ही आप रूजाना एक अच्छी और गहरी नीद भी ले सकते हैं तो चलिए बात करते हैं पहले नुसके के लिए, इसके लिए हमें चाहिए कद्दू के बीज, सुखे खजूर यानि छुवारे, खस-खस और बादाम, अच्छी और गहरी नींद के लिए हमारे शरीर में ट्रिप्टोफोन नामक का एमनो एसीड बहुत ही जरूरी होता है, जो ऐसी सभी चीजें जिसमें ट्रिप्टोफेन और जिंक दोनों ही अधिक मात्रा में होते हैं, वो हमारे शरीर में दिमाग को सांथ करने वाले सेरोटिन हार्मोंस को बढ़ाते हैं, और इनका सेवन करने के बाद हर बार आपको सोते समय गहरी नींद ही आती है, इन सारी चीज बारिक ट्गरों में काट लें इसके बादि इसे अच्छी तरह ग्राइंद करके इनका बारिक बना ले और इसी तरह कद्दू अच्छी तरह चला कर इसका भी पाओडर बना ले फिर 100 ग्राम कद्डू के बीज के पाओडर में 100 ग्राम बादा पाओडर और सौ से ते चुँआच्छत पाओडर के अब कर शुखे हुए उसके बाद 15 क्राम मिलाें अच्छी तरह मिलाकर एक एर टाइट्ड जार में रख ले ये नुस्का आपका तयार हो गया है इसमें हमने पॉपी सीट यानी की खसकस का इस्तमाल किया है खसकस हमारे पेट त्वच्छा और दिमाग के लिए बहुत अधिक फायदेमन होता है इसके अंदर जिंक मैगजीन और मैगनेशियम प्रचूर मात्रा में पाये जाती है रोजाना शाम को सूने से पहले इसका इस्तमाल करने से हमारा दिमाग शान्त होता है जिससे की बिस्तर पे लेटनी मात्र से हमें नीद आनी लगती है इसके इलावा छुआडों के अंदर भी टिक्टोफैन की मात्रा होती है और साथ ही इसके एंटी ऑक्सिजन प्रॉपर्टीज हमारे दिमाग को अच्छी तरह ऑक्सिजन पहुचाने में मदद करती है सारी चीजों से मिलकर बने इस नुस्के को रोजाना रात को सूने से एक से तेड़ घंटे पहले करें इसके लिए आप एक कप हलके गुनगुने दूद के साथ एक चमच इस चूरन को मिलाकर आप सेवन कर सकते हैं और एक अच्छी और गहरी नींद के लिए हमारे शरीर को जितने भी तरह के पोशक तत्वों की जरूरत होती है वह सभी इस चूरन में भरपूर मात्रा में पाया जाते हैं इसका सेवन करने के बाद नींद ना आने और रात को बीच-बीच पे नींद तूटने की समस्या पूरी तरह खत्म हो जाते हैं और लगतार इसके सेवन से इंसोमेनिया और स्लिप डिसॉर्डर जैसे बिमारियों में भी काफे तेजी से सुधार आता है इसके इलावा दूसरा नुस्का है जो कि आप सोने के लिए sleeping pills की तरह इस्तमाल कर सकते हैं वो है केले और केले के छिलके बिस्तर पर लेटते ही अच्छी नीन के लिए हमारी बॉड़ी में magnesium, potassium और jing की मात्रा अधिक होनी चाहिए जो लोग बिस्तर पर रात भर करवटे बदलते रहते हैं उनके शरीर में अक्षर इन पोशक तत्वों की कमी पाय जाती है और इन सभी पोशक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए केले से बनी हुई चाह सबसे बहतर होती है केले की चाह बनाने के लिए सबसे पहले एक केले को अच्छी तरह धोकर साफ कर ले और उसके उपर और नीचे के हिसे को काट कर अलग कर ले उसके बाद केले को 2-3 हिसों में काट ले और इसे 3 कप पानी में डाल कर 5 मिनट के लिए मध्यम आज़ पर बॉयल करें पांच मिनट तक बॉयल करने के बाद इसमें आधा चमश दालचीनी पौडर या एक दालचीनी की स्टिक डालकर इसे दो से तीन मिनट और उबाले उसके बाद गैस को बंद करके इसे ठक कर ठंडा होने के लिए छोड़ दे जब यह हलका गर्म रह जाए तो आप इसका सेवन क पहले करने से यह हमारे शरीर के मान स्पेशियों और दिमाग को रिलैक्स करता है और साथ ही इसमें पाये जाने वाले ट्रिक्टोफेन की वज़ए से हमारे बॉड़ी में सरटोरिन और मेटाटोरिन हर्मोंस में बढ़ोतरी होती है यह दोनों ही हर्मोंस हमारे दिमाग को श जाहिए रोजाना इसका इस्तमाल करने से शरीर में आवशक पोशक तत्व की कमी पूरी होती है और साथ ही नींद ना आने के समस्या भी धीरे-धीरे खत्म होते जाते हैं घरेलो नुसकों के अलावा भी कुछ ऐसी चीजे भी हैं जो कि दिमाग और नींद के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होती हैं जिसमें के ब्रह्मी अश्वगंधा और शंक पुष्पी सबसे मुख्य है आयूर्वेद में ब्रह्मी का इस्तमाल पुराने समय से ब् से हमारे सर में दर्थ होने लगता है ऐसे में चुबा स्ब्प ब्रह्मी और ऐश्वगंद्धा के चूर्ण के सेवन करने से इस समस्या से हमेशा के लिए निजात पाया जा सकता है आधा चम्मज ब्रामी और आधा चम्मज अश्वगंदा के चूरन को दो कप पानी में डाल कर तब तक बॉयल करें जब तक ये पानी घट कर एक कप शेश ना रह जाए इसके बाद गैस को बन करके थोड़ा ठंडा होने पर इसका सेवन करें दिन के समय इसे पीने से हमारा दिमाग शांत रहता है और हलका भी रहता है और पूरे दिन हमारे शरीव में अच्छी एनर्जी बनी रहती है जिसे रात में भी अच्छी और आसानी से गहरी नींद आ जाती है ब्रामी का चुरन आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर मिल जाएगा और अगर आप चाहे तो आप इसी ऑनलाइन भी खरी सकते हैं अगर आप ब्रामी के चुरन के जगह इसके रस या जूस का सेवन करते हैं तो भी आपके लिए उतना ही फाइदे मंद है इसके इलाबा कई बार जो लोग दिन में ज़ादा तर मोबाइल करते हैं या ज़ादा टीवी या कमप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं उन्हें भी रात की समय को शान दोने में काफी समय लग जाता है ऐसे में रोजाना रात को सोने से पहले अपने दोनों आखों को अच्छी तरह से धोले और सोते समय अपने दोनों आखों पर गुलाब जल में भीगोए हुए कॉटन को 10 मिनट के लिए रखें ऐसे में ये आपकी आखों और दिमाग के नसों को ठंड़क पहुचाकर दिमाग को शांत करने में मदद करता है और जल्दी नीद लाने में इससे बहुत ही फायदा मिलता है इसके लावा अगर आप एक लंबे समय से नीद ना आने के समझ़ा से परिशान है तो ऐसे में इस प्रॉब्लम को तेजी से खत्म करने के लिए रोजाना सूने से पहले अपने पैरों के तलवों पर तिल या नारियल के तेल से मालिश करे हमारे पैरों के तलवों की नशे हमारे शरीर के कई मेन ओर्गन से कनेक्टेड होते हैं इसलिए तेल की मालिश करने से इसका हमारे पूरे शरीर पर असर पड़ता है सोने से पहले पेरों की तील की तेल से मालिश करने से ये हमारे कमर पीट कंदे दिमार की नसों को शांत करता है और साथ ही हमारे पाचन क्रिया को भी बहतर बनाता है जिससे कि हम बहुत आसानी से ए अच्छी नींद के लिए रात के समय नहाना भी बहुत लापकरी होता है लेकिन हर मौसम में रोजाना रात को नहाना हर व्यक्ति के लिए संभव नहीं हो पाता है इसलिए नहाने के जगा केवल अपने दोनों पैरों को 10-15 मिनट के लिए गुनगुने पाने में रखने से भी आपको बहुत ही आसान और आराम मिलता है ऐसा करने से हमारे शरी और दिमाग की नसों को बहुत ही शांती मलती है और बिस्तर पर लेटते ही आसानी से नींद आ जाती है इसके इलावा सोते समय अपने रूम की सारे लाइटे बन रखें या फिन हलके लाल रंके लाइट का हि कुछ आवश्यक शावधानियां भी बहुत जरूरी होती है नहीं तो किये हुए सारे नुस्खे केवल कुछ गल्दियों की वज़े से पूरी तरह बे असर हो सकते हैं सोने से पहले कम से कम 30-45 मिनट पहले किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस का इस्तमाल ना करें जैसे कि टी पूल में व्माड़ लगता है इसके उलाव अगर आप शाम ड समय चाय पीते हैं तो नीचांएं कांव शाम की समय ने Lisa में इसका सिवन करना बंद कर दें इसके इलावा ये भी ध्यान रखें कि सोने से पहले ऐसी किसी भी एक्टिविटी में सामिल ना हो जिससे की सोते समय उसका ख्याल आई आपके दिमाग में जैसे कि किसी भी तरह का TV प्रोग्राम मूवी या फिर काम से संबंदित बाते जो कि देर तक दिमाग में ही कोशिश करें कि सोने से पहले दिमाग को अच्छी तरह शांद करें इसके लिए आप अच्छी म्यूजिक को भी सुन सकते हैं यह समय हो तो आप किताबी भी पढ़ सकते हैं अक्सर यह देखा गया है कि जिन लोगों को लागातार नींद ना आने के प्रॉब्लम होती है वो ह इसलिए सोने से पहले हमेशा अपने मन को शांद रखें और केवल सोने के बारे में ही सोचे और यही सोचे कि आज आराम से और चैन की नीद आएगी अगर आप रात को ज्यादा मसालेदार या हैवी जीनर करते हैं तो ऐसे में भी आपके शरीर में हलचल बनी रहती है और आ सावधानी पिना भी बिल्कुल ना भूलें इन सभी सावधानियों के साथ अगर आप आज की वीडियो में बताए गए गरेलू नुसकों में से कुछ नुसकों का इस्तिमाल करते हैं तो आपको इंसोमेनिया यानि स्लिप डिसॉर्डर से हमेशा छुटकारा मिल जाता है या अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंड रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स वर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करन करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारे सॉल्यूशन मैं आओंगी रोजाना नए नए घरे लूप चारों के साथ जिसे आप अपने परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हेल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू